नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप सभी की तैयारी कैसी चल रही है वो भी आप लोग जरूर बताइएगा। कल जब से नोटिफिकेशन आउट हुई है एनडीए की, तभी से बच्चों के लगातार मैसेज कॉल्स आ रहे हैं, क्या सर हम भी कर सकते हैं अपना सपना साकार एनडीए जाने का, हमारे लगभग चार महीने बचे हुए हैं, क्या हम भी अपने सपने को साकार कर सकते हैं? तो मेरे दोस्त जी हाँ, मेरा आंसर होगा हाँ। चार महीने एनडीए के एग्जाम के लिए आपके सफिशिएंट होते हैं अगर आप इस प्लानिंग के हिसाब से चलते हो जो मैं प्लानिंग आपको बताने वाला हूं। खासकर मैं आपके सामने जीएटी की प्लानिंग लेकर आया हूं। मेरे को पूरी उम्मीद है इस वीडियो के बाद आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। जी हां, देखिए हो चुका आगाज रण का, hundred day plan for GATE, और ये टैग लाइन आज अपनी कॉपी में लिख लेना जो मैंने पिंक कलर से लिखी है, जान लगा दो या जाने दो। याद रखना मेरे दोस्त, जान लगा देना या जाने दो, या तैयारी छोड़ दो। अगर तैयारी करोगे ना आज से, या तो जान लगा दो या जाने दो। अब मैं आपको एक एक चीज इसमें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखते रहिएगा सारे लोग। अब ये सब लोग जानते हैं, मैं आपको बता देता हूं, गेट का पेपर जनरल एबिलिटी टेस्ट पच-, 150 क्वेश्चन आते हैं, पर क्वेश्चन चार नंबर का होता है, टोटल मार्क्स आपके 600 नंबर। मेरे दोस्त यहां पर एक चीज लिख लो, पिंक कलर से ही लिख रहा हूं, जब बात रैंक की आती है ना, तो रैंक लाने में जो आपका सबसे ज्यादा हेल्प करता है, मैं नहीं कह रहा मेरे दोस्त, ये वो बच्चे कहते हैं जो रैंक लेकर आते हैं, उनके interview आप लोग देख लेना कि मैथ आपको कट ऑफ तक लेकर जाता है, मैथ आपकी कट ऑफ पार कराता है, बट मेरे प्यारे दोस्त आपके रैंक लाने में जो हेल्प करता है ना वो गेट करता है। 600 नंबर और एक एक क्वेश्चन चार नंबर का, और क्वेश्चन करने में जीएटी का कितना समय लगता है? इंग्लिश की अगर वोकैब याद है झट जैसी 10 सेकंड में चार नंबर पक्के, इंग्लिश की वोकैब याद है झट जैसी, ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट याद है झट जैसी, करंट अफेयर आपको आता है झट जैसी। इसमें आपको एलएचएस बराबर आरएचएस नहीं करना, मेहनत कम है, नंबर ज्यादा है और रैंक लाने में मेरे प्यारे दोस्त बहुत ज्यादा आपके लिए हेल्पफुल होता है, याद रखना इस चीज को। इसके बाद मैंने डिवीजन करा है गेट का, अभी मैं बताऊंगा, ये तो एक जनरल सा कॉन्सेप्ट है जो हर कोई जानता है कि सर गेट में 50 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के आते हैं, 50 क्वेश्चन आपके साइंस के आते हैं और आपके जनरल स्टडीज के भी 50 क्वेश्चन आते हैं। अब 200 नंबर का मेरे दोस्त आपका 200 मार्क्स की आपकी इंग्लिश आती है, 200 मार्क्स की मेरे दोस्त आपकी क्या आती है, साइंस आती है, और 200 ही मार्क्स की आपकी क्या आती है इसमें मेरे दोस्त आपकी जीएस आती है। तो सर अब ये बताओ, जो लास्ट के हमारे 4 महीने बचे हुए हैं, मेरे को पता है अभी 120 दिन के आसपास हैं, बट मैंने 100 दिन क्यों लिखा है? मैंने भी मेरे दोस्त अपने एक्सपीरियंस से ही लिखा है, मैं भी एस्पिरेंट रहा हुआ हूं। क्या होता है, कभी संडे आ गया, कभी कपड़े धोने हैं, कभी कहीं बाहर जाना है, कभी पेरेंट्स जरूरी काम से बाहर भेज रहे हैं, तो एग्जैक्ट मैंने 120 दिन आपके उन सारे कामों के लिए हटा दिए। एग्जैक्ट आपके लिए मैंने 100 दिन लेकर आया हूं। और ये 100 दिन अगर आप हमारी स्ट्रेटजी के हिसाब से चले तो मेरे दोस्त आप देखना आपको exam में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। अब आते हैं हम लोग आगे। आगे आ चुका है सिलेक्शन का रामबाण, जो हर बच्चा फॉलो करता है, जो हमारा सिलेक्टेड स्टूडेंट है वो यही कहता है, वो सिलेक्शन का रामबाण वाली वीडियो देखी थी। अब सिलेक्शन का रामबाण मेरे दोस्त क्या है, आपको पता है मेरे भाई, मैं जीएस का टीचर हूं, मैं geography, polity, current affair, history आपको पढ़ाता हूं। और मेरा इंटेंशन वैसा नहीं है कि सर आप उस पर फोकस करो, ज्योग्राफी पढ़ो, ये जीएस पढ़ो, नहीं मेरे भाई, हमें देखना है अपने सिलेक्शन के हिसाब से जिससे हमारे सपने पूरे हों। और ये बात सत्य है, मैं आपको वही बताऊंगा जो एक एक फैक्ट है आपका, और जो मैंने एनालाइज करा है, जो बच्चों ने मेरे को बताया है और जो मैंने खुद ने एनालाइज करा है। सिलेक्शन का रामबाण, फर्स्ट फोकस ऑन इंग्लिश, क्योंकि मेरे दोस्त आपको पता है इस इंग्लिश से आपके 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं मेरे भाई, आपके 50 क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं। और हर एस्पिरेंट, मेरे को पता है हर एस्पिरेंट मेरे दोस्त यहां 40 प्लस या 40 क्वेश्चन आसानी से कर सकता है, 40 या 40 प्लस क्वेश्चन आसानी से कर सकता है। बट गलती मत करना, इंग्लिश को आपको गेट में सबसे ज्यादा प्रेफरेंस देनी है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 है। और बेटा क्वेश्चन का लेवल आसान आता है, मैंने खुद ने पेपर दिया है, मैंने खुद ने पेपर निकाला है, मैंने छियालीस, फोर्टी सिक्स तक इंग्लिश में क्वेश्चन सही करे थे। अगर इंग्लिश में आप खेल गए अच्छे तरीके से, इंग्लिश को आपने टाइम दिया, और टाइम भी ज्यादातर आपको किसे देना है मेरे दोस्त, आपको वोकैब पे देना है। वोकैब का रजिस्टर बना लो, वोकैब का रजिस्टर बना लो अलग से, सारी वोकैब को रट के खा जाओ, सुबह चाय के साथ, दोपहर को खाने के साथ, रात को डिनर के साथ, और रात को दूध से खा जाओ भाई। फिर इसे बिल्कुल एक एक चीज आपको वोकैब को, आपको पता है मेरे दोस्त 30 क्वेश्चन आते हैं, वोकैब के 30 क्वेश्चन आते हैं लगभग मोटे मोटे, और 40 प्लस का आपको इंग्लिश में स्कोर यहां से लेके चलना है। सर इंग्लिश को टाइम कितना दें, मैं टाइम भी बता रहा हूं मेरे दोस्त, आपको एक घंटा, आपको एक घंटा 20 मिनट देने हैं डेली। और ये क्लास का टाइम नहीं है, जो क्लासेस आप लेते हो, हमारी क्लास लेते हो, किसी और की क्लास लेते हो मेरे दोस्त, ये क्लास से अलग का टाइम है। जो क्लास आपने लगाई संकल्प पे, ऑफलाइन पे, उससे अलग कम से कम आपको इंग्लिश को डेली एक घंटा बीस मिनट देने हैं। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं, वोकैब किसी को एक बार में याद नहीं होती, और ऐसी जिद भी कभी मत करना आप लोग कि मैं एक बार में वोकैब याद करके हटूंगा। नहीं मेरे भाई, आपका जो कर्म होना चाहिए ना कि सर ने बताया है मेरे को एक घंटे बीस मिनट डेली इंग्लिश पढ़नी है, और उस वोकैब को ना आपको बार-बार मल्टीपल टाइम पढ़ना है। मैं कहता हूं गारंटीड आपको याद हो जाएगी मेरे दोस्त। ऑप्शन देख के तो एग्जाम में कर ही दोगे। और English not only important for your exam but also important for your SSB. अगर यहां से आपको वोकैब याद हो जाएगी तो आपको ssb में मेरे दोस्त दिक्कत नहीं आने वाली है। तो पहला फोकस इंग्लिश, और आपका टारगेट यहां से 40 प्लस क्वेश्चन होना चाहिए मेरे दोस्त। 40 प्लस क्वेश्चन यहां से आपका टारगेट होना चाहिए। अभी 100 दिन है, मेरा टाइम लिख लो। क्लास से अलग सेल्फ स्टडी को जो टाइम देना है वो एक घंटा 20 मिनट आपको देना पड़ेगा। आगे बढ़ता हूं मेरे दोस्त, second focus on physics. Physics मैं बता रहा हूं, जो चीज बता रहा हूं बेटा लिख लेना उस चीज को। सेकंड फोकस ऑन फिजिक्स, आपको बताया मेरे दोस्त फिजिक्स से भी आपके 25 से 26 क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? 25 से 26 क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन 4 नंबर का है, 25 क्वेश्चन में आए तो 100 नंबर यहां से सीधे हैं। साइंस में फोकस जो आपको ज्यादा देना है ना, वो देना है मेरे दोस्त फिजिक्स पे। सेकंड फोकस ऑन फिजिक्स। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको केमिस्ट्री नहीं पढ़नी, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बायोलॉजी नहीं पढ़नी मेरे दोस्त, वो पढ़नी है अगर समय बचता है तो। बट आपको ज्यादा फोकस जो रखना है वो फिजिक्स पे रखना है। सर फिजिक्स को कितना टाइम देना है? फिजिक्स को भी मेरे दोस्त आपको 1 घंटा और आपको 20 मिनट देने हैं। कितना? 1 घंटा और 20 मिनट आपको टाइम देना है। सर कैसे? सेल्फ स्टडी में। सेल्फ स्टडी करनी है, क्लास तो दुनिया लगाती है मेरे भाई, अब खेल सेल्फ स्टडी का आता है। क्लास जितने घंटे भी चलती है, जहां से भी आप लोग लगाते हो क्लास लगाओ, उसके बाद जो टीचर्स आपको नोट्स बनवाते हैं उन्हें पढ़ो, जो डीपीपी देते हैं उनके क्वेश्चन लगाओ, पीवाईक्यू लगाओ। डेली आपको फिजिक्स को, डेली आपको फिजिक्स को 1 घंटा 20 मिनट देना है। अगर फिजिक्स से किसी दिन थोड़ा बहुत बोर होते हो तो केमिस्ट्री उठाओ, अगर केमिस्ट्री नहीं तो बायो उठाओ, बट डेली आपको 1 घंटा 20 मिनट साइंस वाले पोर्शन को देना है। उसमें भी फर्स्ट प्रेफरेंस में जो रखना है वो फिजिक्स को रखना है। 40 क्वेश्चन का टारगेट मैंने मेरे दोस्त कहां से लिया है? 40 क्वेश्चन का टारगेट मैंने आपका इंग्लिश से लिया है। मैंने आपके 25 क्वेश्चन का टारगेट कहां से लिया है मेरे दोस्त? 25 क्वेश्चन का टारगेट मैंने फिजिक्स से लिया है। आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हो गए? आपके 65 हो चुके हैं। इसके बाद जो नंबर आता है मेरे दोस्त, थर्ड फोकस ऑन ज्योग्राफी।
तीसरा फोकस ज्योग्राफी, क्योंकि तीसरे नंबर पे ज्योग्राफी से साथ ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। अब जिस भी सर ने आपको पढ़ाया होगा, आपको पता है आपने जहां से भी पढ़ा है उन्होंने आपको बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ाया होगा, मेरे को पूरी उम्मीद है आपने जहां से भी पढ़ा होगा। यहां से क्वेश्चन मेरे भाई कितने आते हैं, यहां से आपके 20 भी क्वेश्चन आ जाते हैं, 21 भी आ जाते हैं, 22 भी आ जाते हैं, मेरे दोस्त 19 भी क्वेश्चन कभी-कभी रह जाते हैं। याद रखना इस चीज को। अगर यहां से आपने 20 क्वेश्चन सीधे कर लिए, प्रीफेंस की बात बता रहा हूं लास्ट के 100 डे में, सर इसे कितना टाइम दें मेरे भाई, इसे भी आपको एक घंटा, इसे भी मेरे दोस्त आपको one hour, one hour twenty minute time देना पड़ेगा। 20 मिनट इसे भी आपको टाइम देना पड़ेगा, 1 आवर 20 मिनट। क्लासेस से अलग। अगर किसी दिन बोर होते हो कि सर आज ज्योग्राफी पढ़ने का मन नहीं कर रहा, तो मेरे दोस्त आप हिस्ट्री के नोट्स को रिवाइज कर सकते हो, आप पॉलिटी के नोट्स को रिवाइज कर सकते हो, आप मेरे भाई इकोनॉमिक्स के नोट्स को रिवाइज करते हो, कर सकते हो। पर पहली प्रेफरेंस जो देनी है आपको यहां से, वो किसे देनी है, आपने ज्योग्राफी वाले पोर्शन को देनी है। क्लियर है मेरे दोस्त? यहां से आगे आइए। अब था, आपका फोर्थ फोकस जो आता है वो करंट अफेयर आता है। मेरे भाई करंट अफेयर आपका रामबाण है, चाहे एनडीए का exam हो, चाहे सीडीएस हो, चाहे आपका exam हो, चाहे ssb हो। ssb में भी क्वेश्चन लास्ट टाइम भी करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए थे, इस साल भी बच्चों के फोन आने शुरू हो गए हैं, सर आपके करंट अफेयर से मालाबार एक्साइज पूछी गई है क्योंकि ssb शुरू हो गए हैं, सर आपके करंट अफेयर से एक्साइज बोंगो सागर पूछी गई है। मेरे भाई सर आपके करंट अफेयर से इजराइल के बॉर्डर शेयरिंग, शेयरिंग कंट्रीज पूछे गए हैं। इस बार फिर ssb में करंट अफेयर का बोलबाला शुरू हो गया है, रिटर्न में तो रहते ही आपको पता है। तो फोर्थ फोकस आपको किस पे रखना है, करंट अफेयर। मेरे दोस्त यहां से हर साल 10 से 12 क्वेश्चन आते हैं। अब एक बार देख लो जो मैंने निचोड़ निकाला है मेरे भाई, मैंने 40 क्वेश्चन आपको इंग्लिश में बताए थे। मैंने आपको इंग्लिश में कितने क्वेश्चन बताए थे, इंग्लिश में 40 क्वेश्चन बताए थे, इंग्लिश में 40 क्वेश्चन। उसके बाद मेरे भाई मैंने आपको फिजिक्स में क्वेश्चन बताए थे, फिजिक्स में सर आपने 25 बताए थे। सर उसके बाद आपने ज्योग्राफी के क्वेश्चन बताए थे, उसके बाद सर आपने ज्योग्राफी के क्वेश्चन बताए थे, ज्योग्राफी के मैंने 20 क्वेश्चन लगाए। सर उसके बाद आपने करंट अफेयर के क्वेश्चन बताए हैं, सर 10 क्वेश्चन हो गए। Sir total number of question कितने हो गए, तो मेरे भाई ध्यान से देखो, 40 और 25 65, 65 और 20 मेरे भाई कितने हो गए, 85, 65 85 हो गए ना, हाँ, और 85 और 10 आपके 95। मेरे दोस्त 95 क्वेश्चन का मैंने तेरा निचोड़ निकाल दिया है। अब जरा 95 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तेरा 4 नंबर का होता है, अगर करना एक बार मल्टीप्लाई, 95 इंटू फोर, तो पांच चार पंजे बीस, अब हासिल लगे दो, चार नमा छत्तीस, चार नमा छत्तीस और दो अड़तीस, मेरे दोस्त 380 नंबर ओनली जीएटी से बैठ रहे हैं। आप कट ऑफ तो बताओ, कट ऑफ कितनी जाती है आपकी ओवरऑल एनडीए में? Math plus, math plus GATE मेरे भाई आपकी कट ऑफ रहती है 320 से 350 के बीच में। और जो मैथ में कहते हैं सर डर लगता है मैथ में, मेरे भाई अगर तू 90 नंबर भी ले आया ना तो देख ले इसमें 90 और ऐड कर दे मेरे भाई 470 नंबर। बट प्लानिंग करनी पड़ेगी, प्लानिंग मेरे दोस्त लास्ट टाइम पे आके करनी पड़ेगी, बिना प्लानिंग के कुछ नहीं है। अगर मेरे भाई आप गधों की तरह मेहनत करते रहोगे तो कुछ नहीं होने वाला, आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा लास्ट टाइम पे आके। जो बच्चे शुरू से सारे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उनके लिए वेल एंड गुड, बहुत अच्छा मेरे भाई रिवीजन करते चलो हर सब्जेक्ट का। जो बच्चे अब जाग रहे हैं नोटिफिकेशन के बाद, मेरे भाई अब तो मेहनत करनी पड़ेगी और सेलेक्टेड पोर्शन आपको उठाने पड़ेंगे, जैसे मैंने आपके सामने ये लिखा है। सहमत हैं तो कमेंट जरूर करिएगा। और मेरे दोस्त ये मेरा एनालिसिस नहीं है, मैंने बहुत सारे बच्चों का और बहुत सालों से जितने सालों से मैं पढ़ा रहा हूं वो एनालिसिस मैंने आपको बताया है और जैसे मैंने एग्जाम्स निकाले हैं। और ये टाइम चल रहा है इस समय, मेरी बात सुन लेना, देखो दिसंबर ऑलमोस्ट खत्म हो गया मेरे भाई। अगर दिसंबर के बाद अगर जनवरी भी खत्म हो गया ना, आपके ऐसी मजाकों में पढ़ लेंगे, फिर पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे, जनवरी के बाद फिर कहानी, फिर गाड़ी आपसे बहुत आगे निकल चुकी होगी, उस समय आपके हाथ में नहीं आएगी। अभी भी आपके पास 100 प्लस डेज हैं, अभी भी आप लोग अपनी गाड़ी को पकड़ सकते हो कि इससे आगे नहीं जाने देंगे। बट मेरे दोस्त अगर इससे आगे गाड़ी गई ना, फिर आपकी बात बेटा। और मैं लास्ट में कुछ शब्द भी आपसे कहना चाहूंगा, उन शब्द को याद रखना, उन शब्द को मेरे दोस्त याद रखना। जिस एग्जाम का फॉर्म भर रहे हो ना, उसका एक दिन रिजल्ट भी आएगा। जिस एग्जाम का फॉर्म भर रहे हो उस एग्जाम का एक दिन रिजल्ट भी आएगा। और अगर फॉर्म आपने डाला है तो आपके किसी पड़ोसी ने भी डाला है। रिजल्ट वाले दिन अगर आपका पीडीएफ में नाम ना हुआ, आपके किसी पड़ोस के बच्चे का सिलेक्शन हो गया, उसका पीडीएफ में नाम आया, और उस पड़ोसी के बच्चे के पिताजी आपके पिताजी के पास आके कहते हैं कि मेरे शेर का तो सिलेक्शन हो गया, आपके शेर का क्या हुआ? अगर चाहते हो कि आपके पिता वहां पे शर्मिंदा हो, उनकी आंखें नीचे झुकें, तो मेरे दोस्त बेशक मत पढ़ना। अगर चाहते हो कि आपके पिता की आवाज हो कि अगर तैने शेर पाला है तो मैंने भी शेर पाला है, अगर तेरा शेर शेर है तो मेरा शेर सवा शेर है।
मेरे दोस्त, पिता की आँखें झुकनी नहीं चाहिए। फॉर्म भरने से पहले एक बार सोच लेना कि अगर पिता की आँखें झुकी तो उससे बड़ा कोई दिन नहीं होगा, उससे बुरा कोई दिन नहीं होगा हमारे लिए। जब तक बात हम तक सीमित है तब तक ठीक है, जब तक बात हम तक सीमित है तब तक ठीक है। अगर बात पिता पर आई ना, फिर ना हम खुद और ना खुदा। याद रखना मेरे दोस्त। तो मेहनत करने से पहले, अपने टारगेट पे जाने से पहले एक बार सोच लेना और मेहनत करिएगा। अगर आपको टाइम टेबल से रिलेटेड वीडियो चाहिए, क्योंकि इस समय टाइम टेबल की बहुत ज्यादा नीड मैं सोच रहा हूं, आपको जिस भी टॉपिक पे इस समय वीडियो चाहिए मेरे दोस्त, आप लोग वीडियो बन, आप कमेंट करना और कमेंट जरूर करके जाइएगा आपकी तैयारी कैसी चल रही है, कौन से टॉपिक पे आपको चाहिए, कौन सा पॉइंट आपका वीक है। मैं हर बच्चे का पर्सनली रिप्लाई दूँगा उसी कमेंट के नीचे। तो प्लीज प्यारे दोस्तों, वीडियो को शेयर करना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आपको स्ट्रेटजी, आपको प्लानिंग सही लगी हो, तो मेरे दोस्त आप इसे इंप्लीमेंट करना, आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। कुल मिला के आपको 1 घंटे 20 मिनट इंग्लिश को देना है, 1 घंटे 20 मिनट फिजिक्स, 1 घंटे 20 मिनट ज्योग्राफी। कुल मिला के मेरे दोस्त आपको 4 घंटे जीएटी को देने हैं और 4 ही घंटे मैथ को दोगे तो आपकी इस बार कहानी कोई नहीं रोक सकता। इस बार आपका बहुत अच्छे नंबर से सिलेक्शन होने वाला है। मेहनत करेंगे और जान लगा दो या जाने दो, टैगलाइन को लिख लीजिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मिलूँगा बहुत जल्द एक नए सेशन पे। तब तक प्यारे दोस्तों को जय हिंद, जय भारत।